Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक मिठाई की रेसिपी, जिसे हम घर के ही सामान से बनाने वाले हैं। फटाफट से रेसिपी बन जाती है और पूरे एक महीने तक आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस पर चढ़ाएंगे कढ़ाई और फ्लेम को कर देंगे बिल्कुल लो और इसमें डालेंगे आधा कप घी। देसी घी लिया है मैंने यहाँ पर, आधा कप घी डाल देंगे। घी को हल्का गर्म होने देंगे, बिल्कुल हल्का सा गर्म होने देंगे, ज़्यादा नहीं। घी में हम डालेंगे बेसन। ये एक कप बेसन हो गया और ये आधा कप, डेढ़ कप ये हमने बेसन लिया है। इसको घी के साथ मिक्स कर देंगे। पहले बेसन को हमने घी के साथ मिक्स कर लिया है। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी सूजी। ये जो घर में नॉर्मल सूजी होती है वही मैं ले रही हूँ। यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप के करीब मैंने यहाँ पर सूजी ले ली है। इसको भी हम मिक्स कर देंगे और बेसन और सूजी को दोनों को हम बिल्कुल लो फ्लेम पर भून लेंगे। तो देखिए सूजी और बेसन हमारा भुन रहा है और देखिए हल्का हल्का इसने घी भी छोड़ना शुरू कर दिया है। ये देखिए आप देख सकते हो। तो ये देखिए हमारा बेसन जो है, देखो घी छोड़ रहा है, देखो पतला सा हो गया है कुछ। ये देखिए मैंने इसको और भून लिया है। ये देखिए कुछ इस तरीके का हो गया है। ये देखिए आप देख सकते हो यहाँ पर, देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो हम बेसन को और सूजी को हम इसी तरह लो फ्लेम पर थोड़ा सा और भून लेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो सूजी और बेसन ने घी अच्छे से छोड़ दिया है। इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे चीनी का पाउडर। मैंने चीनी को मिक्सी में पीस लिया था। तो मैं यहाँ पे सात बड़ा चम्मच, जो हम खाने वाली चम्मच होती है, सात बड़ा चम्मच के करीब मैं इसमें चीनी का पाउडर डाल रही हूँ। तो ये देखिए मैंने सात बड़ा चम्मच चीनी का पाउडर डाल दिया है। ये देखो ये वाली चम्मच थी। और थोड़ा सा मैंने स्वाद अनुसार इलायची का पाउडर डाल दिया। अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, अगर नहीं है तो इसके बिना भी आप इसको बना सकते हो। तो चीनी के पाउडर को मिक्स कर देते हैं इसके साथ। तो देखिए चीनी का पाउडर हमारा बेसन के साथ घुल गया है। ये देखो कुछ इस तरीके का हो गया है। ध्यान रहे फ्लेम को हमने बिल्कुल लो ही रखना है स्टार्टिंग से लेके एंड तक, और इसको रेगुलर चलाते रहना है। अगर आप इसको छोड़कर चले गए तो एक बेसन आपका कहीं से कच्चा रह जाएगा, कहीं से जल जाएगा, तो टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। और फ्लेम को आपने बिल्कुल भी मीडियम या हाई बिल्कुल नहीं करना है, लो ही रखना है। तो ये देखिए हमारा जो मिक्स है बर्फ़ी बनने के लिए तैयार हो गया। ये देखो कुछ इकट्ठा सा हो रहा है, ये देखो अपने आप से ये इकट्ठा हो रहा है। तो चलिए इसको हम जमाने के लिए करते हैं तैयारी। तो मैं यहाँ ले रही हूँ केक टिन और मैं केक टिन में बर्फ़ी को जमाने वाली हूँ। अगर आपके पास बर्फ़ी ट्रे है तो बर्फ़ी ट्रे भी ले सकते हो, या आप आपके पास वो भी नहीं है तो थाली ले सकते हो। थाली में आप इस तरह बटर पेपर लगा लेना। बटर पेपर भी ना हो तो आप थाली को घी से चिकना कर लेना, फिर आप उस पर बैटर डाल देना। तो ये देखिए मैं इस पर बटर पेपर को भी चिकना कर लेती हूँ, जिससे कि बहुत ईजी रहेगा हमारा बर्फ़ी को निकालना। तो हम डाल देते हैं इसके ऊपर जो हमने मिक्स बनाया था बर्फ़ी के लिए वो डाल देते हैं और इसको फैला देते हैं स्पैटुला से।
तो चलिए मैंने इसको देखिए फैला दिया है इस तरीके से। इसके ऊपर हम डालेंगे कुछ ड्राई फ्रूट, मैंने मिक्स कर लिए हैं। मैंने बादाम और पिस्ता को छोटा-छोटा इस तरह से कट कर लिया है और मैं इसके ऊपर फैला देती हूँ। और इसको फैलाने के बाद हम इसको डेढ़ दो घंटे के लिए रख देंगे सेट होने के लिए। अगर आपको जल्दी है तो आप फ्रिज में भी रख सकते हैं इसको सेट होने के लिए। थोड़ा सा इसको दबा देते हैं जो कि हमारे जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो बाहर ना निकले। देखिए, और इसको रख देंगे सेट होने के लिए। तो फ्रेंड जब तक ये सेट हो रहा है, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से लाइक कर दीजिए। ये देखिए हमारी बर्फ़ी हो गई है बिल्कुल सेट। ये देखिए अभी मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट बनी है हमारी बर्फ़ी। ये देखिए मैं निकाल लेती हूँ इसको प्लेट पर और मैं इसको कर लेती हूँ कट। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए फटाफट से। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे आपको मेरी आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। तो देखिए मैं इसको कर रही हूँ कट। देखिए आपको मेरे काटने से पता लग रहा होगा कितनी सॉफ्ट हमारी बर्फ़ी बनी है। ये देखिए शेप आप अपने अकॉर्डिंग कोई सी भी दे सकते हैं। मैं यहाँ पर इसको लंबे वाली शेप दूंगी। तो ये देखिए बहुत ही आसान है फ्रेंड्स बनाने में, खाने में बहुत ही टेस्टी है। घर के ही सामान से आपकी बन जाएगी। घर में सभी के बेसन भी होता है, सूजी भी होती है और घी भी रखा हुआ होता है, तो आप इसको बहुत ही इजीली बना सकते हैं। ड्राई फ्रूट आपके मनपसंद आप खाना चाहें तो डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इसके बगैर भी बना सकते हो। ये देखो मैं इसको लंबी वाली शेप दे रही हूँ। बहुत ही टेस्टी बनती है, ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स। अब रक्षाबंधन आ रहा है और तीज आ रही है तो आप उस पर भी आप इस मिठाई को बना सकते हैं। घर के ही सामान से आप बहुत इजीली इसको बना पाएंगे। तो ये देखिए मैंने इसको कर दिया है कट और मैं इसको कर देती हूँ सर्व। देखिए मैं आपको निकाल करके दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी सुंदर हमारी बर्फ़ी लग रही है। तो इसको कर देते हैं सर्व। ये देखिए मैं तोड़ कर दिखाती हूँ, बिल्कुल सॉफ्ट बनी है। अगर आप थोड़ी टाइट खाना चाहते हैं तो आप इसको थोड़ा थोड़ी देर फ्रिज में रख दीजिए, थोड़ी सी टाइट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ज़रूर बनाइएगा इस रेसिपी को, बहुत ही टेस्टी बनती है। घर के ही सामान से आप इसको इजीली बना पाएंगे। 10 से 15 मिनट में बर्फ़ी बन करके हो जाती है तैयार। तो ये देखिए मैंने इसको कर दिया है सर्व। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा करके ऑल पे क्लिक ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे आपको मेरी आने वाली अच्छी अच्छी वीडियोस मिल सके। तो फ्रेंड्स बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और मेरे को ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में आपकी ये बर्फ़ी कैसे बनी। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए thank you, thanks for watching and bye bye, take care.